हेलो दोस्तों स्वागत है आपका आपके चैनल मॉडर्न इस्टडी में मैं अर्शुक खान आज हम पढ़ेंगे कि जो हम पढ़ चुके हैं रिजिनिंग की दो टापिक्स रैंकिंग पार्ट वन पार्ट टू उसके आगे आज उसका थार्ड है इंटर्चेंज इससे पहले हम क्या पढ़ चुके हैं इंबेट्बिन पढ़ चुके हैं और कंपेरिजन पढ़ चुके हैं आज हम सुरू कर रहे हैं इंटर्चेंज आपस में बदलने पर कि कोई चीज आपस में बदलने पर क्या होता है जिस पर बेश्ट यह आपके सामने एक question है देखिए ज़रा करा पी जो ये पी है ये बाएं से दसवे नमबर पर है पी है बाएं से दसवे नमबर पर क्यू है दाएं से पंद्रहवे नमबर पर फिर क्या होता है वे अपना अस्थान बदल लेते हैं जिसे आपस में बदलने पर interchange तो उसी तरह से ये भी अपना प्तान चेंज करते हैं तो पी बाएं से बीसवे नमबर पर हो जाता है तो बताओ नमबर एक पक्ती में कुल बच्चों की संख्या क्या होगी और पी और क्यू के बीच में कितने बच्चे होंगे इसके लिए एक नोट है बहुत ही इंप्वाटन नोट है जिसके यह सवाल बहुत ही आसान इसे कुछ सेकंड दो से तीन सेकंड के अंदर आप लिख सकते हैं इसका इंसर तो चलिए देखते हैं वो नोट क्या है note है कि अगर निकालना है हमें total कितने बच्चे हैं हमारा question पहला क्या है total कितने बच्चे है कुल बच्चों की संख्या कितनी है तो एक बार आया हुआ हाँ तो देखते है total total अगर निकालना है तो उसके लिए क्या formula है एक बार आया, मतलब इस question में कौन सा P या Q दो ही है, तो दोनों में से कौन एक बार आया है, देखो P यहां से दसवे नमबर पर है, फिर बदल करके P बीसवे नमबर पर हो जा रहा है एक बार कौन आया है, Q 15 वा, तो एक बार जो आया है उसको लिखेंगे, मतलब 15 आया है Q आया ना, तो यह 15 वे नमबर पर है तो 15 लिखा जाएगा, प्लस दो बार में जो बड़ा है दो बार कौन आया है, P इनमें से कौन बड़ा है, 10 नमबर बड़ा है कि 20 नमबर बड़ा है, तो बड़ा 20 नमबर है तो 20 नमबर लिखेंगे माइनस एक यह होता है टोटल निकालने के लिए अगर इनके बेटबीन में पूछ लिया जाए तो दो बार में आये का अंतर दो बार कौन आया है पी इनके बीच का अंतर क्या है बीस और दस का अंतर निकालेंगे और उससे भी एक माइनस कर देंगे एक और कम कर दिया जाएगा तो देखते हैं सवाल लगाते हैं लगाईए जड़ा पहला question है हमारा कि पक्ती में कुल बच्चों की संख्या कितनी होगी टोटल की संख्या कितनी होगी क्या है क्या है क्यों एक बार आया है कौन क्यों कितने नंबर पर है 15 तो यह हो गया 15 प्लस दो बार आये में बड़ा दो बार कौन सा आया है इन्हें में बड़ा कौन सा है यह 20 वा नंबर वाला प्लस 20 और माइनस एक 20 पंदरा 35 35 में से एक गया 34 34 34 बच्चे हैं टोटल लाइन में दूसरा कह रहा है इनके बीच में कितने हैं बीच में निकालने के लिए दो बार आया उप्लस अंतर और दो बार आया है व एक बार दसमें नंबर पर आप बीशनें नंबर पर तो इनका अंतर क्या हो जायगा 20-10 और उसमें से भी एक और माइनस करना है तो भी इसमें से 10 गया 10-1 9 तो 9 बच्चे हैं इनके बीच में और 34 बच्चे हैं पूरी संख्या इस तरह हम तुरंट देख करके तुरंट बता दिये सवाल इसके आगे हम दूसरा question लेते हैं question में है कि A left से मतलब 22 से 20 नमबर पे है B दाएं से 15 नमबर पे है after interchange मतलब बदलने के बाद आपस में बदलने के बाद B right से 35 नमबर पर हो जा रहा है तो बटाओ total कितने होंगे तो total के लिए क्या फार्मूला है total means school एक बार आया प्लस दो बार में जो बड़ा आया है और minus 1 एक बार कौन आया है A क्योंकि B यहां भी है यहां भी है एक बार कौन है A एक बार आया है B A 20 नमबर पे हैं फिर प्लस दो बार आये में जो बड़ा हो दो बार कौन आया है, बीप, एक 15, एक 35, बड़ा कौन है, 35, उसके बाद माइनस 1, तो माइनस 1, 30, 20, 20, 25 में से एक गया, 54, तो 54 बच्चे हो गए आपके टोटल, बेट बिंग में निकालना है, तो दो बार उका अंतर, दो बार आया है, 35 और 15 इनका अंतर हो जाएगा, आपका 54 आगए टोटल बच्चे, तो ये था हमारा इंटरचेंज का कोईस्टन, कि बदलने पर इस तरह ही आपके कोईस्टन पूछे जाएंगे, कि बदलने पर क्या हो जा रहा है, तो इसके लिए फार्मूला ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको आप रठ लीजेगा, लिख ल नोट्स हैं, इम्पॉर्टेंट नोट्स, कि टोटल निकालना है अगर तो राइट प्लस लेफ्ट माइनस वन कर देंगे, राइट से कोई बक्ती है, किसी बक्ती में खड़ा है, वो राइट से किस नमबर पर खड़ा है, लेफ्ट से किस नमबर पर खड़ा है, दोनों को ज लेफ्ट से पुछ रहा है राइट से अगर टोटल दिया हुआ है पुछ रहा है लेफ्ट से किस नमबर पे है तो राइट यहां लिखा जाएगा अगर राइट से पुछ रहा है किस नमबर पे है तो यहां लेफ्ट रहेगा टोटल में से अगर लेफ्ट पुछ रहा है तो र questions देख लेते हैं तो हमारा पहला question है कि P है मालिया कोई व्यक्ति है जिसका नाम P है वो बाए से 20 वे अस्थान पर है और दाए से 16 वे अस्थान पर है तो बताओ पक्ति में कुल कितने बच्चे हैं क्या पूछा कितना कुल पक्ति में कितने बच्चे हैं मतलब टोटल पूछा है तो टोटल पूछा है और यह लेफ्ट से दिया हुआ है तो टोटल निकालने का फार्मूला क्या है अगर लेफ्ट और राइट से दिया है कि राइ 36 minus 1 is equal to 35 बच्चे, तो टोटल आ गया हमारा 35 बच्चे हैं, नेक्स्ट कोईस्टन देखते हैं, सिम्पल एकदम, कि 40 बच्चों का एक कमरा है, जिसमें राम नीचे से 21 नंबर पर है, 40 बच्चों का कमरा है, राम का बॉटम से नीचे से 21 नंबर है, तो बताओ उपर से कितने नंबर होगा, तो अगर टोटल दिया हुआ है, आपका की 40 बच्चे है, तो टोटल अगर दिया हुआ है, और टॉटल से या बॉटम से पूछ रहा है, तो इसके लिए क्या करेंगे, पूछ रहा है, तो क्या करेंगे टोटल में से बॉटम को घटा करके एक उसमें प्लस कर दिया जाएगा तो यहां total कितना है 40 टॉप से पूछ रहा है total total कितना है 40 minus bottom bottom कितना है 21 इसमें एक जोड़ा है तो 21 है यह plus वाला यह minus वाला घट जाएगा तो कितना बचेगा 20, 40 में से 20 गया 20 20 नंबर पर है यह 20 में अस्थान पर टॉप से तो simple खाली सवाल को देखना है formula apply करना है उतरा जाएगा अगला question हम देखते है next question हमारा 8 top से 12 में नंबर पर है bottom से 16 में नंबर पर है तो total बताओ total is equal to क्या होता है top plus bottom minus 1 top से 12, bottom से 16 minus 1 यह कितना हो जाएगा 28, 28 minus 1 is equal to 27 total 37 बच्चे है उस line में simple इसी तरह से आगे भी देखिए A right से 10 नंबर पर है B right से 15 नंबर पर है C left से 8 नंबर पर है B left से 20 नंबर पर है total बताओ total कब पता चलता है जब एक ही बेक्ति का left और right दोनों से direction पता हो जिसे A यहां था A top से और bottom से दोनों A के बारे में बताया गया था क्या यहां कोई इसा है जिसके बारे में right और left दोनों से बताया गया है तो मिलता है मैं क्या B B के बारे में right से भी बताया गया है left से भी बताया गया है तो total is equal to क्या हो जाएगा, right plus left minus 1 is equal to 34, यानि कि हमारा answer आगया कितना 34, इससे हमें कोई मतलब नहीं है, हमें कोई एक शहिए जिसका right और left दोनों हो, b का right और left दोनों था, तो आगया हमारा answer 34, यहां से हमारा ranking खतम होता है, अजर इसके बाद भी अगर आपके मन में ranking को ले करक कोई भी doubt है, तो आप हमें comment कर सकते हैं, हम उस पर आप, आपको अगली वीडियो देंगे, लेकिन मेरे हिसाब से हांस पे ranking खतम होता है, अब हम अगला, अपना अगला portion कल शुरू करेंगे, तो अगर वीडियो पसंद आया हो, तो like कीजिए, share कीजिए, और subscribe भी कीजिए, thank you में आप शूओ की जूबू कीजिए, यगल जुरू कीजिए, और मैं रजियो झाला, और मैंने कैने कीजियो अगली वेटोगा होते हैं, हमाना कीज अब होता है, और सकते हैं, व्य वेकितनी।